हेलो एवरीवन, इस नवरात्रि पे हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी kashi halwa. इसे लाल कद्दू से बनाया जाता है और ये नवरात्रि पे बहुत ही पसंद से खाते हैं। तो इस झटपट बनने वाले बहुत ही टेस्टी हलवे को बनाना शुरू करते हैं। आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम ये लाल कद्दू, इसे मराठी में काशी भोपड़ा भी कहा जाता है, ये हमने लिया है और इसका बीच वाला हिस्सा और जो ये इसका शेल है ये हमें निकालना है। तो अब चाकू की मदद से इसके पहले लंबे लंबे पीसेस करेंगे क्योंकि ये जो छिलका होता है वो बहुत ही सख्त है। तो इस तरह से लंबे पीसेस करने से ये हमें आसानी होगी इसका छिलका निकालने में। अब पहले ये जो बीच वाला हिस्सा है वो निकाल ले इसके बीज और हल्के हाथ से ये शेल निकालेंगे। इसी तरह से हमें सारे पीसेस की इस तरह से शेल और ये बीज निकालना है और इसे कद्दूकस कर लेना है। तो सिंपली जिस तरह से हम गाजर घिसते हैं उसी तरह से ये कद्दू को घिस लेंगे। और अब बढ़ते हैं हलवा बनाने के प्रोसेस में। तो एक कढ़ाई को मैंने हल्का गर्म कर लिया है, इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप घी, लेकिन ये जो घी हम आधा भी डालेंगे और आधा बाद में। और जो ये कद्दूकस किया हुआ कद्दू है ये इसमें डाल दें। अब इस कद्दू को हमें आठ मिनट के लिए मीडियम से तेज़ आंच पे अच्छा भून लेना है। घी को पहले ही इसमें मैंने डाला है, इसलिए जो कद्दू होगा वो नीचे चिपकेगा नहीं। बहुत ही आसानी से हम इसे इस तरह से भून सकते हैं। तेज़ आंच पे हमें इसलिए करना है क्योंकि अगर हम धीमी आंच पे करेंगे तो कद्दू ये पानी छोड़ेगा और हमारा हलवा जो है उतना टेस्टी नहीं बनेगा। तो इसका जो पानी का कंटेंट है वो हमें कम करना है और इसे घी में भूनना है। तो इसी तरह से मैंने इसे सात से आठ मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें जो बचा हुआ घी है ये ऐड कर देंगे। इस तरह से जो घी है वो इसमें अच्छा अब्जॉर्ब भी होगा और जो हमारा ये कद्दू है ये घी में अच्छा भुना जाएगा। इससे जो हलवे का टेस्ट होगा वो बहुत ही यम्मी बनेगा। तो इसे भी मैंने दो मिनट के लिए अच्छा भून लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप चीनी और आधा चम्मच इलायची पाउडर। ये जो कद्दू होता है ये नेचुरली हल्का स्वीट होता है, तो इसलिए जो चीनी होगी वो हम थोड़ी सी ऐड करेंगे। और इसे हमें पाँच मिनट तक यानी हल्का घी छोड़ने तक इसे फिर से पकाना है, क्योंकि हमने जब चीनी डाली है तब ये फिर से हल्का पतला हो जाता है। फ्लेम जो होगी वो हमारी मीडियम से तेज़ आंच पे ही है शुरुआत से ही, मैंने इसे कम बिल्कुल भी नहीं किया है। और चार से पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारा हलवा जो है वो हल्का सा घी छोड़ना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें ये ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए फिर से मिला लेंगे। और बस अब गैस को बंद कर दें और इसे दो मिनट तक चलाते रहें क्योंकि पैन जो है वो अभी भी बहुत गर्म है। और ये हमारा हलवा बनके रेडी हो चुका है। है ना बनाने में आसान, सिर्फ पंद्रह मिनट में हम ये हलवा बना के रेडी कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी इस हलवे को बना के ज़रूर देखें और इसी तरह से मेरे नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपका हलवा कैसा बना मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.